Hello guys, welcome to AG Media News. तो गाइस आज हम बात करेंगे एवेंजर Endgame के एक ऐसे इवेंट के बारे में जिसमें कि हमें Captain America Old दिखाया गया। ये इवेंट 2025 का था जिसमें कि Captain America Old दिखाया गया और एंडिंग में छोटा सा इमोशनल सीन देकर हम फैंस को एक सबसे बड़े क्वेश्चन में डाल दिया कि Captain America टाइम ट्रेवलिंग कर कर आखिरकार 2025 में ओल्ड कैसे हुआ। तो सबसे पहले मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया जिससे कि आपका वो कंफ्यूजन दूर हो जाए और इसमें मैंने अपनी यूज़ करी है फैन थ्योरी। तो सबसे पहले इस जो टाइमलाइन की ड्यूरेशन होगी वो होगी 1918 से लेके 2025 तक, यानी कि Captain America the first Avenger से लेके एवेंजर Endgame तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं this video. Okay guys, तो ये टाइमलाइन जो मैं आपको बता रहा हूँ टाइम ट्रेवलिंग के हिसाब से ये टाइमलाइन एक डायमेंशन 1 है। आप इस चीज़ का ध्यान रखें, डायमेंशन 1। तो ये टाइमलाइन स्टार्ट होती है 4 जुलाई 1918 में। 4 जुलाई 1918 में Captain America यानी कि स्टीव रॉजर्स का जन्म होता है, पैदा होता है। ये बच्चा काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होता है जो कि फौज में भर्ती होने के लिए बिल्कुल भी काबिल नहीं है। उसी के साथ चलते हैं साल 1941 मई के महीने में। तो ये एक ऐसा गर्मी का मौसम है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ चल रही है और लोग मैच देखने आए हुए हैं। इसमें स्टीव रॉजर्स मौजूद हैं इस स्टेडियम में और मैच को आराम से पूरा देख रहे हैं। अब इस मैच का क्या कनेक्शन है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उसी के साथ चलते हैं साल 1942 में, मार्च का महीना, नॉर्वे। यहाँ पर एक चर्च में रेड स्कल टेसरेक्ट क्यूब ढूंढ लेता है जो कि Captain America movie first Avengers में सबसे बड़ा विलन होता है और टेसरेक्ट क्यूब एक ऐसा वेपन होता है जो कि लोगों को बर्बाद करने के लिए बना होता है। उसी के साथ चलते हैं साल 23 जून 1942 में। तो यहाँ पर स्टीव रॉजर्स एक ऑपरेशन के लिए चुने जाते हैं और कार में बैठे हुए पैडी कार्टर से कहते हैं कि आज तक मैंने किसी औरत से इतनी लंबी बात नहीं करी है, क्योंकि आज तक मैंने किसी से बात ही नहीं करी, किसी लेडीज से, पर मेरे को आज तक कोई डांस पार्टनर नहीं मिला है। तो ये एक ऐसा टॉपिक होता है स्टीव रॉजर्स के लिए जो कि एवेंजर Endgame तक साथ देता है और इसी से कुछ चेंजेस आते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो ऑपरेशन काफ़ी सफलतापूर्वक हो जाता है और हमें मिलता है यहाँ पर 1942 में एक सुपर सोल्जर यानी कि Captain America. तो यहाँ पर इनका Captain America नाम रखा जाता है और उसी के साथ वहां पर एक हाइड्रा का एजेंट बैठा होता है। हाइड्रा का एजेंट चुरा लेता है वो सीरम। अब ये सीरम क्या है? तो इस सीरम की जो पावर है वो एक लिमिटेड होती है, ये इंसान को ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक जिंदा नहीं रख सकती है। तो इसका बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल है। तो साथ ही साथ अगर आपको इस चीज़ को समझना है तो आई बटन पे एक वीडियो है जो कि इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड है, तो आपको वो वीडियो देखनी पड़ेगी, फिर उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू करिएगा। नेक्स्ट डे अखबार में खबर छपती है कि Captain America ने किसी बच्चे को बचाया।
और नाजी यानी कि हाइड्रा के लोग न्यूयॉर्क में थे। तो ये एक ऐसी पहली खबर थी जिसमें कि Captain America ने किसी को पहली बार बचाया, जो कि न्यूयॉर्क में हाईलाइट थी। तो ये खबर थी वेनसडे के दिन जून 23 को 1943 में। तो ये काफ़ी बड़ी हाईलाइट थी। उसी के साथ आगे चलते हैं जून 1943 में यानी कि 1943 में। तो यहाँ पर Captain America हरा देते हैं रेड स्कल को और उसी के साथ Captain America कॉल करते हैं पैगी कार्टर को और पैगी कार्टर से बोलते हैं क्या तुम्हें मेरा डांस वाला वादा याद है या नहीं। तो पैगी कार्टर बोलती है हाँ मुझे याद है, लौट के आना, मैं सैटरडे नाइट को तुम्हारा इंतजार करूंगी। तो ये एक और डायलॉग था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था एवेंजर एंड गेम के लिए। चलिए अब आगे चलते हैं 70 साल बाद। अब 70 साल में Captain America दबे रहते हैं बर्फ के नीचे और आप जानते हो जब कोई इंसान मर जाता है तो उसे बर्फ की सिल्ली पे लिटा दिया जाता है। तो Captain America को सिरम्प ने जिंदा रखा जो कि उनकी बॉडी में लगाया गया था और उनके नर्वस सिस्टम को ब्रेक कर दिया बर्फ ने, यानी कि उन्हें ओल्ड होने से बचाए रखा। तो ये बर्फ का बहुत महत्वपूर्ण रोल था Captain America को जवान बनाए रखने में और उस सिरम्प ने। तो ये थी Captain America की जवान होने की एक छोटी सी फॉर्मूला। उसी के साथ साल 2011 में Captain America को एक न्यूयॉर्क हॉस्पिटल में रखा जाता है पुराने स्टाइल में। Captain America तुरंत उठते हैं और नर्स से पूछते हैं मैं कहाँ पर हूँ। नर्स बोलती है कि मैं न्यूयॉर्क हॉस्पिटल में हूँ आप, और इस टाइम आप 5 घंटे करीब सो रहे हो। पर यहाँ पर Captain America रेडियो में एक म्यूजिक सुनते हैं एक गेम का। तो Captain America कहते हैं मुझे सच सच बताओ, ये गेम 1941 में हो चुका है, आप मुझसे झूठ बोल रहे हो। तो तुरंत Captain America को ये बात पता चल जाती है और तुरंत वो सब कुछ तोड़ते हुए बाहर आ जाते हैं। तुरंत निक फ्यूरी के एंट्री होती है और निक फ्यूरी कहते हैं कि कैप्टन तुम 70 साल तक दबे रहे। इस टाइम Captain America की जो एज थी वो थी 23 साल, अगर उसमें से 70 साल घटा दिए जाए तो यानी कि Captain America हट्टा कट्टा जवान 23 साल का था, क्योंकि वो बर्फ में दबा रहा तो उसकी एज पे कोई फर्क नहीं पड़ा और Captain America 23 साल के थे। फिर ईयर आता है 2012 में Captain America का सामना होता है लोकी से, क्योंकि लोकी टेसरेक्ट क्यूब लेके आता है और Captain America का ये पहला मिशन होता है। फिर 4 अप्रैल 2014 कैप्टन को मिलता है बकी और Captain America का सामना होता है एक ऐसे इवेंट से जो कि काफी दिल दहलाने वाला होता है। उसी के साथ साल आता है 24 अप्रैल 2015, यहाँ पर Captain America का सामना होता है अल्ट्रॉन से। साल 6 मई 2016, यहाँ पर Captain America एक गलतफहमी का सामना हो जाते हैं और सोकोविया अकॉर्ड्स के नाते Captain America को सरेंडर करना था, क्योंकि Captain America Age of the Ultron में सोकोविया में जो हादसा हुआ था इससे सुपर हीरो को आज़ादी नहीं थी घूमने की, तो इसलिए 2016 में Captain America को सोकोविया रूल के अंदर रहना था, जिससे कि Captain America राजी नहीं थे। फिर Captain America बक्की को लेके ब्लैक पैंथर यानी कि बकांडा चले गए और वहां पर वो छुप के रहे। फिर 27 अप्रैल 2018 में Captain America का फिर से सामना हुआ एक नए विलेन से जिसका नाम था थैनोस। तो थैनोस ने सब कुछ तबाह कर दिया और स्नैप the finger कर दिया। आपको पता है क्या हुआ इन्फिनिटी वॉर में, और Captain America ने सभी को खो दिया। तो ये इवेंट काफ़ी दिल दहलाने वाला था।
और उसी के साथ 26 अप्रैल 2019 Captain America काफ़ी ज़्यादा इमोशनल थे, उनके पास और कोई चारा नहीं था। यहाँ पर Captain America की एज हो चुकी थी 101 ईयर्स का। अगर उसमें से 70 साल घटा दिए जाएं तो 2019 में Captain America 31 साल के थे। उसी के साथ Captain America ने कोशिश करी, थैनोस को मार भी दिया, पर कोई भी चारा नहीं मिला। फिर उसके बाद साल 2025 Captain America लोगों को समझाते रहे कि हर चीज़ भूलनी होती है। फिर उसी के साथ एंटमैन आया। एंटमैन एक ऐसा राज निकाल के लाया कि हम टाइम ट्रैवलिंग कर सकते हैं और लोगों को फिर से बचा सकते हैं। पर 2025 में Captain America की जो एज थी वो थी 106 साल, यानी कि Captain America 106 साल के हो चुके थे। फिर Captain America को आपको पता ही है क्या करता है, पूरी फाइट लड़ता है थैनोस के साथ, एक अच्छी हैप्पी एंडिंग होती है और आयरन मैन की डेथ हो जाती है। फिर Captain America को दोबारा से अकेले जाते हैं इन्फिनिटी स्टोन्स को लेकर, और जब रिटर्न होते हैं तो ओल्ड होकर। अब यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन बन जाता है कि Captain America Old कैसे हुए। जब वो 2025 में गए थे पीछे बैक टाइम में, तो उन्होंने सारे स्टोन्स अपनी अपनी जगह रख दिए थे, पर Captain America जब 2025 में रिटर्न हुए तो ओल्ड कैसे? तो अब चलते हैं 1943 में। यहाँ पर Captain America पहुंच जाते हैं पैगी कार्टर के पास। यहाँ पर उन्होंने प्रॉमिस करा होता है डांस का, तो यहाँ पर Captain America अपना प्रॉमिस कंफर्म कर देती है। तो यहाँ से स्टार्ट हो जाती है डायमेंशन 2। और आपको बता दूं कि अगर आपको अभी भी कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, अब आप कहोगे कि नीचे वाले इवेंट्स का क्या हुआ, तो ये डायमेंशन 1 चल रहा है, इससे रियल लाइफ का जो डायमेंशन है उस पर कोई असर नहीं हो रहा है। पर Captain America यहाँ पे सीक्रेटली आए पैगी कार्टर के पास। उन्होंने एक घर भी खरीदा 1946 में। अगर आपने एवेंजर Endgame में एंडिंग में देखा होगा कि Captain America एक घर में डांस कर रहे हैं खिड़की के बाहर। फिर 1950 में पैगी कार्टर लड़ती हैं, फिर 1942 में शील्ड की स्थापना होती है, फिर 1989 में पैगी कार्टर, हावर्ड स्टार्क और हैंक पिन बात कर रहे होते हैं आपस में क्वांटम के बारे में। फिर 26 अप्रैल 2013 में पैगी कार्टर का एक सीक्रेट लेटर होता है जो कि स्टार्क के लिए होता है, ये चीज़ें पता चलती हैं आगे। फिर 6 मई 2016 पैगी कार्टर 95 इयर्स की हो चुकी है और यहाँ पर वो अपना दम तोड़ रही है, यानी कि मर रही है। और Captain America की एज हो चुकी है 98 इयर्स की, यानी कि Captain America पैगी कार्टर के साथ ही रहता है, सीक्रेटली रहता है डायमेंशन 2 में। वो कोई भी एक्टिविटी नहीं करता है, सिर्फ पैगी कार्टर के साथ रहता है। पर पैगी कार्टर की टाइमलाइन पे कोई असर नहीं हो रहा होता है। पैगी कार्टर को जब मरना है तो मरना है, यानी कि 2016 में पैगी कार्टर की अगर मौत हुई थी तो वो मरेगी। पर Captain America सिरप ले रखा था तो उनकी 98 एज थी, पर वो ओल्ड हो रहे थे, वो बर्फ में दबे नहीं थे। उसी के साथ जब पैगी कार्टर मर जाती है 2016 में, तो फिर 2018, 19, फिर 2025 में Captain America अपनी शील्ड को लेकर, क्योंकि Captain America को पता है कि मुझे आगे क्या करना है, तो Captain America अपनी शील्ड को लेकर एवेंजर हेडक्वार्टर जाते हैं, क्योंकि Captain America को पता है कि 2025 में इस टाइम कैप्टन को पुराने टाइम में भेजा जा रहा होगा प्रोफेसर हल्क द्वारा टाइम ट्रेवलिंग कर कर। फिर कैप्टन को ये भी बात पता थी कि वो लौट के तो आएगा नहीं यंग अवतार में, क्योंकि वो जाएगा सीधे पैगी के पास और फिर उसके साथ अपना पूरा जीवन बिताएगा, जैसा कि उनने प्रॉमिस करा था। तो कैप्टन को ये बात पहले से पता थी, इसलिए कैप्टन अपनी शील्ड को लेकर पैक कर कर उस पत्थर पे जाके बैठ गया। और फिर आपको पता है कि आगे क्या होता है, वो अपनी Captain America शील्ड को सैम के हाथ में देता है, यानी कि फैल्कन को, और वो इन फ्यूचर Captain America बनेगा, जैसा कि हमने कॉमिक बुक में देखा था। तो ये थी एक Captain America की हैप्पी एंडिंग और थोड़ी इमोशनल, जो कि फैंस को एकदम रोने पर मजबूर कर देती है। अब सबसे बड़ा सवाल कि Captain America का कोई आगे रोल होगा या नहीं। अब जैसा कि आप सब जानते हो कि कॉमिक बुक में रोल है Captain America का। Captain America आगे जाके फ्यूचर में यंग एवेंजर्स को संभालता है, आपको कैसे लड़ना है ट्रेन करता है, एक शील्ड का मेंबर बनता है। ये बहुत बड़ी बात है जो कि हमें मार्वल Phase 4 में दिखाया जाएगा ये सारे सीन। अब Captain America Old कैसे हुआ ये आपको शायद समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। और इसी के साथ Captain America की मौत भी कंफर्म है मार्वल Phase 4 में। एक आध दो मूवी में Captain America जरूर आएंगे, ये मुझे 100% विश्वास है, ये मेरे अंदर से आत्मा बोल रही है, आप समझ सकते हो। Captain America 100% आएंगे, पर फिर भी वो ज़्यादा टाइम तक जिंदा नहीं रहेंगे, अराउंड 125 या फिर 120 साल तक ही वो जिंदा रहेंगे, क्योंकि Captain America 107 साल के तो हो चुके हैं। इसलिए तो Captain America की मौत तो पक्की है, जो कि यंग एवेंजर्स उनकी श्रद्धांजलि देंगे। तो ये काफ़ी अच्छा मूवमेंट होने वाला है और शायद 2025 या 26 में ही क्रिस इवांस का लास्ट कह सकते हो आप कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। तो गाइस ये था वो फाइनल फुल एक्सप्लेनेशन। अगर आपको कुछ भी अगर क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और आपको ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो गाइस कैसा लगा वीडियो, कैसा लगा अपडेट? अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हो तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Facebook पे देख रहे हो पेज को लाइक करें। रियली में आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करो। जो बंदे इस वीडियो को नहीं देख रहे हो या तो उस पर कैप्टन के हाथ मारो या पैर मारो, पर और कुछ मत मारना। बाय बाय, जा रहा हूँ।